हेलो दोस्तों, Cordova mobile application development tutorial के सीरीज में एक बार आप सभी का फिर से वेलकम है। इस वीडियो में splash screen plugins के बारे में बताऊंगा, जिसके माध्यम से कोई भी आप एप्लीकेशन को ओपन करते होंगे तो दो सेकेंड या तीन सेकेंड या फाइव सेकेंड आपके स्क्रीन पर फ्लैश होता है उनका लोगो और लिखा हुआ रहता है प्लीज़ वेट, या सिर्फ उनका लोगो ही लिखा हुआ रहता है। तो उसी तरह का आप splash screen plugins के माध्यम से आप बना सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे उसका एग्जांपल दिखा देता हूँ कि वो आपका कैसा दिखेगा। तो सिंपली यहाँ पे मैं आता हूँ और यहाँ पे मैं बनाया हूँ उसी तरह से ही आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि यहाँ ये ये एप्लीकेशन है, इसको मैं जैसे ही ओपन करूँगा तो यहाँ पे लॉगिन लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है प्लीज़ वेट, और उसके बाद आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। एक बार फिर से ओपन करता हूँ और आप इस इसका ऑब्जर्व कीजिएगा। यहाँ पे लोगो आप कुछ भी लगा सकते हैं, मीन्स इसके ये जो फोटो ही है, या फोटो में जैसा चाहें जैसा डिज़ाइन आप कर सकते हैं और यहाँ पे लगा सकते हैं। तो आज के वीडियो में ऐसा आप splash screen कैसे लगा सकते हैं इसी के ही बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। तो इंस्टॉलेशन प्रोसेस बहुत ही आसान है और यहाँ पे प्रेफरेंसेस है। तो सबसे पहले आसान काम को ही कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ लिखा हुआ splash screen, यही plugin को हम सबसे पहले इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले आप कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लीजिए। इसमें सबसे पहले आप अपने लोकेशन को एक्सेस कर लीजिए। जैसे कि मैं डेस्कटॉप को एक्सेस कर लेता हूँ और यहाँ पे कोर्डोवा के माध्यम से मैं फोल्डर का नाम लिखता हूँ। तो मैं लिखूँगा स्प्लैश splash screen और इंटर प्रेस कर दूंगा। तो कुछ ही सेकंड में ये आपका फाइल बनकर तैयार हो जाएगा फोल्डर। और इसको इस फोल्डर को सबसे पहले आप एक्सेस कीजिए। तो सीडी के माध्यम से मैं इस फोल्डर को इस तरह से एक्सेस करूंगा। तो यहाँ पर ये एक्सेस हो गया। इसमें सबसे पहले मैं एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म को ऐड करूंगा। आप iOS भी ऐड कर सकते हैं, ब्लैकबेरी प्लेटफॉर्म भी ऐड कर सकते हैं। तो सिंपली आप लिखिए यहाँ सबसे पहले कोर्डोवा प्लेटफॉर्म ऐड, उसके बाद iOS मीन्स ऑपरेटिंग सिस्टम का आप नाम लिखिए। जैसे कि मैं एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम लिखा हूँ। और इसके बाद आप इंटर प्रेस करेंगे तो इसके बाद फिर यहाँ पे आइए और फिर आप कमांड चलाइए कोर्डोवा। उसके बाद यहाँ पे आपको plugin ऐड करना है। तो लिखिए कोर्डोवा plugin एट, उसके बाद लिखिए कोडोवा हाइफन plugin हाइफन, उसके बाद आप उस plugin का नाम लिखिए। तो उस plugin का नाम क्या है, splash screen, इस प्रकार से, और एंटर आप प्रेस कर दीजिए। तो देखिए ये आपके नेट कनेक्शन के अनुसार ही आपके फोल्डर में ये इंस्टॉल होगा। तो आप नेट कनेक्शन ऑन करके ही इसको, इस कमांड को आप चलाइएगा। तो देखिए यहाँ पे आपका लिखा हुआ आ रहा है splash screen, इसको मैं डबल क्लिक करूँगा, सिंपली प्लेटफॉर्म में जाऊँगा, एंड्रॉयड है, उसके बाद मैं यहाँ पे प्लगइन्स पे क्लिक करूँगा तो splash screen है, और इसके डब्ल्यू डब्ल्यू में मुझे कोई भी कोडिंग नहीं करना है। यहाँ पे देखिए प्रेफरेंसेज है, यहाँ पे प्रेफरेंसेज में नेम है splash screen डिले, मीन्स जो आप यहाँ पे इसको देख रहे थे यहाँ पे, जैसे कि मैं एक बार फिर से ओपन करके आपको दिखाता हूँ। देखिए ये फ़ोटो आपका यहाँ पे ओपन हो रहा है, तो यहाँ पे कुछ सेकंड आपको वेट करने के लिए मिल रहा है। तो वही आप यहाँ पे जितना सेकंड लिखेंगे उतना सेकंड आपको वेट करने के लिए कहा जाएगा। उसके बाद है splash screen, यहाँ पे आप अपने इमेज का नाम लिखेंगे, फ़ोटो का नाम लिखेंगे, मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पे स्प्लैश मेंटेन एक्सपेक्ट रेशियो, तो सबसे पहले मैं इन दोनों के बारे में आपको बता देता हूँ, इन दोनों से ही आपका वहाँ पे इमेज शो होने लगेगा। तो सिंपली आप सबसे पहले अपने फोल्डर में चले आइएगा और यहाँ पे प्लेटफॉर्म में आइएगा, एंड्रॉयड में आइएगा और ऐप फोल्डर पे क्लिक कीजिएगा, एस आर सी पे क्लिक कीजिएगा, मेन फोल्डर पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे रेस फोल्डर है, इस पे डबल क्लिक कीजिएगा। तो इतना सारा आपका यहाँ पे फोल्डर मिलेगा। इसमें से आप यहाँ पे देखिएगा ड्रोएबल पोर्ट एच डी पी आई, इस पे आप डबल क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपका एक फ़ोटो है, इस फ़ोटो को आप राइट क्लिक करने के बाद आप डिटेल्स में जाइए। डिटेल्स में जाने के बाद देखिए इसका डायमेंशन कितना है, four eighty pixel by eight hundred pixel. तो इतना ही आप पिक्सल में फ़ोटो को एडिट कीजिएगा, मीन्स फ़ोटो आप बनाइएगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे फ़ोटोशॉप को ओपन करूँगा, इस प्रकार से मैं फ़ोटोशॉप को ओपन कर दूंगा और यहाँ पे मैं फाइल पे जाऊंगा और न्यू पे क्लिक करूंगा और four eighty, four, हाँ, फोर एट्टी यहाँ पे मैं दूंगा, फोर एट्टी बाई एट हंड्रेड मैं यहाँ पे लिख दूंगा और ये वाइट ही रहेगा, ओके कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पे ये मेरे को मिल गया। मैं काम करूँगा कि इसमें बैकग्राउंड कलर, यही बैकग्राउंड कलर मैं रखूँगा। इसके बाद मैं एक शेप क्रिएट करूँगा, तो शेप मैं सर्कल में चाहता हूँ, तो सर्कल से इस प्रकार से मैं इसको ड्रॉ कर दूंगा कुछ इस प्रकार से। तो देखिए, और इसका मैं बैकग्राउंड कलर कुछ और चेंज कर दूंगा या मैं ब्लू में इसका बैकग्राउंड कलर राइट कर दूंगा। इसके बाद मूव टूल लूँगा और इसको मैं सेंटर में कुछ इस प्रकार से रख दूंगा। इसके बाद इसमें मैं कस्टम शेप डालना चाहता हूँ। तो मैं कोई भी इसमें कस्टम शेप मैं अपने अनुसार से लगा देता हूँ। मैं आपको दिखाने के लिए ही सिर्फ मैं इतना इसमें बता रहा हूँ। वो वैसे आप इस इमेज को जैसा चाहें वैसा आप इसको डिज़ाइन में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं एरोप्लेन का लेता हूँ और यहाँ पे इसको मैं ड्रॉ कर दूंगा कुछ इस प्रकार से, और इसका जो कलर होगा मैं वाइट कलर इसको पास कर दूंगा या मैं रेड कलर इसको मैं पास कर दूंगा। और देखिए रेड कलर पास किया, इस प्रकार से होगा। फिर मूव टू लूँगा, फिर मैं इसको मेंटेनेंस इस प्रकार से कर दूंगा। उसके बाद टेक्स्ट टू लूँगा और यहाँ पे इसको कलर को मैं सबसे पहले वाइट कर दूंगा और यहाँ पे मैं कैपिटल लेटर में लिखूँगा प्लीज़ वेट इस प्रकार से, और इसको मैं सेंटर में कुछ इस प्रकार से ला दूंगा। इसको मैं ओके कर दूंगा। फिर फाइल में जाने के बाद मैं इसको सेव एज करूंगा और मैं जो मेरा splash screen है उसको मैं चूज करूंगा। और उसके बाद मैं जाऊंगा platform Android app S R C main race, उसके बाद यहाँ पे है एच डी पी आई, इस पर डबल क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं जे पी जी चूज करूँगा और इसके फाइल को, फाइल के नाम को मैं लोडर रख दूंगा, स्मॉल लेटर में ही नाम रखूँगा लोडर, और सेव कर दूंगा, ओके कर दूंगा। उसके बाद इसको मैं रिमूव कर दूंगा और देखिए फाइल में आपका ये एक लोडर आ गया। इस पर डबल क्लिक कीजिएगा तो इस प्रकार का दिखेगा। मैं चाहता हूं कि जब इस एप्लीकेशन को ओपन करूं तो इस प्रकार का इमेज दिखे, तो इसको आप रिमूव कर सकते हैं। तो मैं इसको रिमूव कर दूंगा। देखिए इसका, इसका आप अगर डिटेल्स में जाएंगे इस प्रकार से, तो इसका देखिए इसका कितना डायमेंशन है फोर एटी बाई एट हंड्रेड। अब इसी को मैं एप्लीकेशन के रूप में ढालेंगे। तो आप इससे, इससे सबसे बैक आ जाइए, पूरा बैक आ जाइए अपना होम पेज पे। यहाँ पे अपना होम पेज में आ जाइए और इसमें कोई कोडिंग नहीं, नहीं करना है। सिंपली आप कॉन्फ़िग है इसी को आप एडिट विथ नोटपैड पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे यहाँ पे इसको ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का दिखेगा। आप अपने यहाँ पे एप्लीकेशन का नाम भी लिख सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पे लिखूँगा splash screen, आप नहीं भी लिख सकते हैं या लिख भी सकते हैं। तो आप ये जो प्लेटफॉर्म है जहाँ पे विडजिट बंद हो रहा है, आप चाहें तो यहाँ पे आइकन भी सेट कर सकते हैं, बट इसमें मैं आइकन सेट नहीं करूँगा। सिंपली मैं ये दो जो यहाँ पे प्रेफरेंस स्क्रीन है इसी दोनों को ही मैं यहाँ पे राइट करूँगा। देख लीजिए यहाँ पे आप लिखिएगा प्रेफरेंसेज नेम एट्रीब्यूट में आप splash screen डिले, आप देखें ये कैमल केस में लिखा है पहला लेटर स्प्लैश के कैपिटल एस, स्क्रीन में कैपिटल एस और डिले में कैपिटल डी। और यहाँ वैल्यू में आप जितना सेकेंड उसको रोक कर रखना चाहते हैं उतना सेकेंड दीजिएगा। इसमें ये मिली सेकेंड में आपको देना होगा।
उसके बाद यहाँ पे आप splash screen देंगे और वैल्यू में आप अपने इमेज का नाम देंगे। कौन इमेज का नाम देंगे, जो आप यहाँ जो आपका प्लेटफॉर्म था इसके अंदर आप जब जाएंगे तो ड्रेस फोल्डर ड्रेस फोल्डर जो आपका है उसके अंदर जो यहाँ पे आप H D P I image दिए हैं इसी का नाम देंगे। इसका जो भी एक्सटेंशन है, पी एन जी हो, गिफ हो, जे पी जी हो, आप उस एक्सटेंशन का यहाँ नाम नहीं देंगे, सिर्फ इतना ही आपको करना होगा। मैं इसको सेव करता हूँ, ये सेव हो गया। सिंपली इसको ओपन करूँगा और मैं यहाँ पे कमांड चलाऊँगा कोर्डोवा रन एंड्रॉयड और इंटर प्रेस कर दूंगा और इसको मैं बैक कर दूंगा क्योंकि ये पहले से बन चुका है। इसको मैं यहाँ पे रिमूव कर दूंगा और आप देखिएगा ये आपका जो एप्लीकेशन है splash screen ये अभी बन रहा है। तो देखिए यहाँ पे ये सक्सेसफुली आपका एप्लीकेशन बिल्ड हो गया और यहाँ पे ये रन रन हो गया। देखिए रन हो रहा है तो इस प्रकार से आपका दिख रहा है, इमेज दिख रहा है और यहाँ पे प्लीज़ वेट का आपका दिख रहा है। और इसके बाद सिक्स सिक्स सेकेंड के बाद ये आपका ऑटोमेटिक वो हाइड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप उसका रिजल्ट को देख सकते हैं। तो ये इतना था। ये दो अगर आप यहाँ पे देंगे ये वैल्यू को रोक के रखेगा और splash screen आपके लोडर का नाम होगा वो आपका प्रिंट करके वहाँ पे दे देगा। इसके बाद स्प्लैश मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो के बारे में हम लोग जानते हैं, ये भी एक इम्पोर्टेंट है बट उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट चलिए हम लोग जानते हैं। यहाँ पे इस प्रकार से लिखेगा स्प्लैश मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो और जो वैल्यू है ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका ट्रू रहता है। तो मैं सिंपली यहाँ पे ट्रू पहले पास करके ही आपको दिखाता हूँ। मैं सेव करूँगा और मैं यहाँ पे रन करने से पहले मैं यहाँ पे जो आपका इमेजेस था ये इमेज इसको मैं चेंज करता हूँ। सबसे पहले इसके नेम को मैं फ़िलहाल के लिए चेंज करता हूँ और कोई कोई छोटा इमेज मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो देखिए इसका आप नाम इस चीज़ को चेंज कर दीजिए, लोडर लोडर आप इसका नाम चेंज करेंगे तो यही आपके splash screen पे दिखेगा। मैं सिंपली फिर से इसमें मैं कमांड चलाऊंगा कोर्डोवा रन एंड्रॉयड। तो देखिए यहाँ पे ये लॉन्च हो गया और इसमें आप देखिएगा, देख देख रहे हैं ये आपके स्क्रीन में ये स्ट्रेच होकर आ रहा है, फोटो आपको खींचकर मेंटेन किया जा रहा है 400 बाई 480 बाई 800 में ये आपका जो इमेज था वो खींचकर आपको स्ट्रेच किया जा रहा है। अगर आप इसको ट्रू है इसको आप फॉल्स कर देंगे इस प्रकार से। सॉरी यहाँ पे मैं आपको बताया था कि इसका बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू ट्रू नहीं रहता है, बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू उसका फॉल्स ही रहता है।
इसको मैं फॉल्स कर दिया हूँ और फिर से मैं इसको कमांड चलाऊंगा। आप ध्यान दीजिएगा, वो आपका इसकी, वो आपका जो यहाँ पे फ़ोटो आ रहा था खींचकर मेंटेन किया जा रहा था, उसको खींचकर मेंटेन नहीं किया जाएगा। फ़ोटो का जितना साइज होगा उतने साइज में ही ये यहाँ पे आपको दिखेगा। देखिए ये आपको इतने साइज में ही ये आपका दिखा। तो इस प्रकार से ये आपका रिजल्ट ये देगा। तो मैं आपको रिकमेंडेड करूँगा कि आप जितना ये साइज़ कहता है उतना साइज़ ही रखिए। अगर आप इसको नहीं भी लिखेंगे तो भी कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। और एक इम्पोर्टेंट बात मैं और आपको बता दूं, इसका मैं नाम चेंज कर देता हूं फिर से। इसको मैं यहाँ से रिमूव करूँगा और इसका नाम जो मैं रखूँगा लोडर फिर से रख दूँगा। तो ये क्या रहा आपके एक स्क्रीन पे रहा, मीन्स 480 बाई 800 स्क्रीन पे। और यहाँ पे बहुत सारा स्क्रीन का नाम दिया गया है सभी में। देखिए जैसे यहाँ पहला, पहला फोल्डर है, इस पर मैं डबल क्लिक करूँगा तो एक इमेज मिलेगा। इसका आप साइज देखिए कि इसका साइज कितना है, डिटेल्स में जाऊँगा तो देखिए 800 बाई 480 पिक्सल। ये क्या है, ये आपका लैंडस्केप मोड है। जब आप इसको रोटेट करते हैं तो ये लैंडस्केप मोड में चला जाता है। तो लैंडस्केप में कैसा दिखेगा, आप यहाँ पे इमेज को फोटोशॉप में जाकर और इस इमेज को आप बना लीजिएगा। फिर और दूसरा फोल्डर आप ओपन कीजिएगा, इस फोल्डर को ओपन कीजिएगा और इसको आप डिटेल्स में जाकर देखिएगा। यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ और सिंपली इसके डिटेल्स में जाता हूँ तो देखिए 320 बाई 200 पिक्सल का ये आपका फ़ोटो दिखा रहा है। तो ये बहुत ही छोटा स्क्रीन साइज पे आपका splash screen कैसा दिखेगा वो इस प्रकार से आपको दिखाएगा। उसी तरह से इतना बहुत सारा फोल्डर है, सभी फोल्डर को आप ओपन कीजिएगा और उसके आइकन को आप चेंज कर लीजिएगा। यहाँ पे आप अपने खुद का इसको रिमूव कर दीजिएगा और अपना खुद का यहाँ पे फ़ोटो आप डाल दीजिएगा। इसके बाद इससे आपको कोई मतलब नहीं है, इसको मैं बैक कर दूंगा और सिंपली अगला आता हूँ। इसके बाद आपका है शो splash screen स्पिनी स्पिनर। जब आप इसको ओपन करते हैं, जैसे कि मैं आपको फिर से इसको ओपन करके दिखा दूंगा। कहाँ गया एप्लीकेशन, देखिए यहाँ पे रहा। इसको मैं एक बार क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए आपका जो लोडर चल रहा है, ये लोडर, ये लोडर को आप चलाना चाहते हैं या नहीं, ये बाय डिफ़ॉल्ट जो आपका रहता है ये ट्रू रह, ट्रू रहता है। मैं इसको फॉल्स कर दूंगा। ये देखिए यहाँ पे शो splash screen स्पिनर, ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका ट्रू रहता है। मैं इसको फॉल्स करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे लिखिए शो splash screen स्पिनर, यहाँ पे, यहाँ पे आपका ट्रू एंड फॉल्स then, देना होगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये आपका ट्रू रहता है, मैं इसको फॉल्स में कन्वर्ट कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पे ये आपका ओपन हो गया, सिर्फ इमेज दिखा और जहाँ यहाँ पे जो आपका लोडर दिख रहा था वो लोडर आपका दिखना बंद हो गया। तो इस प्रकार से अगर आप चाहते हैं कि लोडर दिखे तो आप लोडर को ट्रू कर सकते हैं, यहाँ पे ट्रू, और नहीं दिखाना चाहते हैं तो आप उसको फॉल्स कर सकते हैं।
अगर आप चाहते हैं कि लोडर दिखे बट उसका कलर कुछ और दिखे, तो कलर कुछ और दिखाने के लिए आप यहाँ पे कमांड चलाएंगे splash screen स्पिनर कलर, और इसमें आप वैल्यू में कलर का नाम, कलर का हेक्स कोड या आरजीबी मोड में भी आप उसको डाल सकते हैं। तो चलिए इस कमांड को हम लोग चलाते हैं और यहाँ पे मैं कलर का कुछ भी नाम डाल दूँगा, जैसे मैं वाइट इसमें कलर का नाम दे दो, दे दूँगा, सेव करूँगा और फिर से मैं यहाँ पे कमांड चलाऊँगा। तो फ्रेंड्स आप ध्यान से देखिए, ये जो आपका लोडर है, ये आपका लोडर वाइट दिख, दिखने लगा। यहाँ पे जो कलर आप प्रिंट करेंगे, यहाँ पे जो कलर का नाम लिखेंगे, जो कलर का हेक्स कोड देंगे, वही कलर आप लोडर के रूप में चलने लगेगा। उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट है, जैसे कि देखिए ये आपका फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन ओपन हो गया। मैं इसको बैक करूँगा, जै-, जैसे मैं इसको बैक करूँगा तो देखिए ये अभी यहाँ पे ये है, मैं इसको फिर बैक करूँगा, फिर से इस एप्लीकेशन को मैं ओपन करूँगा तो देखिए आपका लोडर नहीं दिखा। क्या आप चाहते हैं कि लोडर दिखे? तो आप नेम में लिखिएगा splash show only first time और इसका वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट ट्रू आता है। अगर आप फॉल्स कर देंगे तो वो हर बार आपका लोडर दिखेगा जब जब उसको ओपन किया जाएगा। उससे ये मतलब नहीं रहेगा कि आपके बैकग्राउंड में ये एप्लीकेशन ओपन है या नहीं, मीन्स ये आपका बैकग्राउंड ही होगा, इसमें ओपन है या नहीं। जब आप इसको ओपन करेंगे लोडर दिखेगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे आप नेम में लिखेंगे splash show only first time और इसको मैं फॉल्स कर दिया हूँ।
बना बना हो जतौ तभी चेक करिहे।
तो यहाँ पे देखिए आपका शो हो गया। मैं इसको फिर से बैक करूँगा और ये आपके बैकग्राउंड में है, फिर से मैं इसमें जाऊँगा, फिर से इस एप्लीकेशन पे क्लिक करूँगा तो देखिए फिर से ये लोडर चल रहा है। अगर आप चाहते हैं कि फिर से लोडर ना चले, मैं रिक-, मैं रिकमेंडेड करता हूँ कि ये फिर से आप नहीं चलाइएगा, एक ही बार तो चलेगा जब फर्स्ट टाइम ओपन होगा तो। तो आप इस कमांड को आप ट्रू कर दीजिएगा। अगर आप ट्रू नहीं भी लिखेगा, मीन्स इस फंक्शन को भी, इस टैग को ही आप नहीं चलाइएगा तो आपका काम हो, हो जाएगा। तो इस प्रकार से आज के वीडियो में splash screen plugin का जितना भी मेथड, वैल्यू, एट्रीब्यूट था सब मैं आपको बता दिया। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और एप्लीकेशन बनाने में आपको ऑल हेल्प मिला होगा। सो इसी तरह से वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बगल में बेल आइकन है उसको भी आप दबा दीजिए। So thanks for watching this video.